हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने DPSP के दो सिद्धांतों को पढ़ा। पहला समाजवादी सिद्धांत और दूसरा गांधीवादी सिद्धांत को पढ़ा। आज के इस वीडियो में हम उदार और बौद्धिक सिद्धांतों को पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। उदार और बौद्धिक सिद्धांत। तो उदार और बौद्धिक सिद्धांत के अंतर्गत आने वाला सबसे पहला अनुच्छेद है अनुच्छेद 44, समान नागरिक संहिता यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी। राज्य भारत के राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता को सुरक्षित करने का प्रयास करेगा, यानी भारत के समस्त राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता होगी। ओके, अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 45, शिशु एवं बाल देखभाल के बारे में। सभी बच्चों को 6 वर्ष की आयु पूरी करने तक प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा प्रदान करना। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 48, वैज्ञानिक कृषि और पशुपालन के बारे में। राज्य आधुनिक और वैज्ञानिक तर्ज पर कृषि और पशुपालन को व्यवस्थित करने का प्रयास करेगा और विशेष रूप से गायों और बछड़ों और अन्य दुधारू और वाहक मवेशियों की नस्लों के संरक्षण और सुधार और वध पर रोक लगाने के लिए कदम उठाएगा। यानी कि कृषि तथा पशुपालन को आधुनिक तथा वैज्ञानिक प्रणाली से करना और गाय, बछड़ा तथा अन्य दुधारू पशुओं की बलि पर रोक लगाना तथा उनके नस्ल सुधार को प्रोत्साहन देना। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 48 का ए, पर्यावरण एवं वन्य जीव संरक्षण के बारे में। राज्य पर्यावरण की रक्षा और सुधार करने तथा देश के वनों और वन्य जीवों की सुरक्षा करने का प्रयास करेगा। और अनुच्छेद 48 का जो ए है इसे 42वें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जोड़ा गया। ओके, अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 49, राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण। राज्य की कलात्मक या ऐतिहासिक महत्व के प्रत्येक स्मारक या स्थान की रक्षा करना, यानी कि राष्ट्रीय महत्व के लिए घोषित किए गए कलात्मक तथा ऐतिहासिक अभिरुचि वाले जो स्मारक हैं, स्थान हैं, उनको संरक्षित करना यानी उनकी रक्षा करना। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 50, न्यायपालिका कार्यपालिका से अलग होनी चाहिए। राज्य की सार्वजनिक सेवाओं में न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने के लिए राज्य कदम उठाएगा, यानी कि राज्य प्रयास करेगा कि न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक रखा जाए। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 51, राज्य अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देगा। यह घोषणा करता है कि राज्य अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा स्थापित करने का प्रयास करेगा। राष्ट्रों के साथ न्यायपूर्ण और सम्मानजनक संबंध बनाए रखना, अंतर्राष्ट्रीय कानून और संधि दायित्वों के लिए सम्मान को बढ़ावा देना, मध्यस्थता द्वारा अंतर्राष्ट्रीय विवादों के निपटारों को प्रोत्साहित करना। तो अनुच्छेद 51 में क्या बताया गया है? राज्य अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देगा।
इसके लिए वो राष्ट्रों के साथ न्यायपूर्ण और सम्मानजनक संबंध बनाए रखने का प्रयास करेगा और अंतर्राष्ट्रीय कानून और संधि दायित्वों के लिए सम्मान को बढ़ावा देगा तथा मध्यस्थता द्वारा अंतर्राष्ट्रीय विवादों के निपटारों को प्रोत्साहित करने का प्रयास करेगा। ओके, अब हम DPSP यानी राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में अब तक होने वाले सभी संवैधानिक संशोधनों को पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है बयालीसवां संविधान संशोधन 1976। इसके अंतर्गत होने वाले संविधान संशोधनों को पढ़ लेते हैं। तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा चार नए निदेशक सिद्धांतों को जोड़ करके संविधान के भाग चार में बदलाव किया गया। और वो अनुच्छेद कौन कौन से हैं? अनुच्छेद उनतालीस, अनुच्छेद उनतालीस का ए, अनुच्छेद तैंतालीस का ए और अनुच्छेद अड़तालीस का ए। तो अनुच्छेद उनतालीस में क्या बताया गया है? बच्चों के स्वस्थ विकास के लिए अवसरों को सुरक्षित करना। ओके, अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद उनतालीस का ए। इसमें क्या बताया गया है? समान न्याय को बढ़ावा देना और गरीबों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करना। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद तैंतालीस का ए, उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाना, यानी कि उद्योगों के प्रबंधन में कर्मचारियों को भाग लेने के लिए कानून बना। अगला अनुच्छेद है 48 का ए, जो है पर्यावरण की रक्षा करना और सुधार करना और वनों और वन्य जीवों की रक्षा करना। तो दूसरा DPSP में संशोधन कौन सा है? चालीसवां संविधान संशोधन 1978। 1978 के चौवालीसवें संशोधन अधिनियम ने अनुच्छेद 38 के तहत एक नया DPSP जोड़ा गया, जो घोषित करता है कि राज्य विशेष रूप से आय में आर्थिक असमानताओं को कम करने और व्यक्तियों के बीच नहीं बल्कि समूहों के बीच स्थिति सुविधाओं एवं अवसरों संबंधी असमानताओं को खत्म करने का प्रयास करेगा। यानी कि राज्य आय, प्रतिष्ठा, सुविधाओं, अवसरों की जो असमानता है उसको समानता में बदलने का प्रयास करेगा। अब DPSP में तीसरा संविधान संशोधन कौन सा हुआ था? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे। पंचायती राज व्यवस्था। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से सरकार ने अनुच्छेद 40 में वर्णित संवैधानिक दायित्वों को पूरा किया। देश के लगभग सभी हिस्सों में ग्राम, ब्लॉक और जिला स्तर पर त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली शुरू की गई। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा पंचायती राज व्यवस्था शुरू की गई। और पंचायती राज व्यवस्था का किस अनुच्छेद में वर्णन किया गया है? अनुच्छेद 40 में किया गया है। DPSP में अगला संविधान संशोधन छियासवां संविधान संशोधन 2002 में हुआ।
इसने अनुच्छेद 45 की विषय वस्तु को बदल दिया और प्रारंभिक शिक्षा को अनुच्छेद 21 के ए के तहत मौलिक अधिकार बना दिया गया। अनुच्छेद 45 में पहले 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करने का अधिकार था, किंतु छियासवें संविधान संशोधन 2002 के बाद इस अधिकार को अनुच्छेद 21 के ए के तहत मौलिक अधिकार बना दिया गया। DPSP में होने वाला अगला संविधान संशोधन है सत्तानवा संविधान संशोधन 2011। 2011 के सत्तानवे संविधान संशोधन अधिनियम ने अनुच्छेद 43 का बी के तहत सहकारी समितियों के लिए एक नया DPSP बनाया। तो आज की इस वीडियो में हमने उदारवादी सिद्धांत के बारे में पढ़ा तथा DPSP में होने वाले अब तक के सभी संविधान संशोधनों को पढ़ा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you friends.